नमस्कार प्यारे बच्चों, Maths with PK में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, चैप्टर फोर में थ्योरी का जो पार्ट टू था, DETERMINANT में थ्योरी पार्ट टू, उसमें हमने सारणी के गुणधर्म प्रॉपर्टीज़ ऑफ डिटर्मिनेंट्स हमने देखे थे। आपको पता होगा कि चैप्टर फोर में या फाइव में लगभग जो क्वेश्चन जितने भी आते हैं उनमें ये प्रॉपर्टीज़ काम में आती ही हैं। बिना इन प्रॉपर्टीज़ के हम क्वेश्चन का सॉल्यूशन नहीं कर पाते। तो व्हाट्सएप पे और टेलीग्राम पे मुझे कुछ बच्चों ने अपने डाउट्स, अपनी दिक्कतें, अपनी समस्याएं भेजी और उन समस्याओं को देखते हुए मुझे जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लगी है वो लगी है प्रॉपर्टी नंबर सिक्स में उनको दिक्कत हो रही है। उसको प्रॉपर्टी नंबर सिक्स को बच्चे सही तरह से अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। कारण हो सकता है कि उनको ये जो इसकी डेफिनेशन है वो समझ में ना आई हो या ढंग से ना समझा हो। ठीक है जी, कई कारण हो सकते हैं। या फिर वो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हों और हिंदी में मैंने यहाँ पर लिखा है तो वो समझ में ना आया हो, किताब में उन्होंने ना पढ़ा हो। ठीक है जी, लेकिन आप प्रयास कर रहे हो तो प्रयास करते रहो और कहीं भी कोई DOUBT होता है तो बस भेज दिया करो व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे। आप देखिए यहाँ पर ये क्या करिए, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स, इसको पहले हम समझ लेते हैं अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं समझा है तो। देखिए, अगर आपके पास में कोई पर्टिकुलर कोई कॉलम है, कोई पर्टिकुलर रो है, चाहे रो फर्स्ट ले लीजिए, चाहे कॉलम फर्स्ट ले लीजिए, चाहे रो सेकंड ले लीजिए या रो थर्ड ले लीजिए। ठीक है जी, इनमें से कोई भी आप एक ले लीजिए, ये कॉलम फर्स्ट, ये कॉलम सेकंड, ये कॉलम थर्ड। तो अगर आप प्रॉपर्टी नंबर सिक्स क्या कर रही है कि अगर आप रो फर्स्ट को रिप्लेस करते हो इस रो फर्स्ट में, चाहे आप रो सेकंड जोड़ के, चाहे घटा के, रो थर्ड जोड़ के या घटा के, तो सारणी के मान में कोई भी चेंज नहीं होगा। सारणी के मान में कोई भी चेंज नहीं होगा। इसका मतलब क्या होगा कि हम रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर रिप्लेस किया हुआ है कि आर वन जो है रो फर्स्ट, इसको मैंने R one plus R three से रिप्लेस कर दिया। ठीक है जी, आप चाहें तो आर वन को अपने हिसाब से, जो क्वेश्चन की डिमांड है उसके हिसाब से आर वन को R one minus R two ले सकते हो, प्लस में भी ले सकते हो, और साथ में R one plus R two plus R three यूँ भी ले सकते हो। ठीक है जी, इन दोनों को जोड़ के भी यहाँ पर इसमें जोड़ सकते हो, घटा भी सकते हो। ठीक है जी, और are to और आर थ्री को किसी संख्या से मल्टीप्लाई करके भी आप लोग जोड़ सकते हो या घटा सकते हो आर वन में से। लेकिन, लेकिन क्या DOUBT नंबर फर्स्ट, एक बच्चे ने भेजा था कि उसने आर वन और R one plus C one कुछ इस तरह से कर रखा था, मुझे समझ में नहीं आया उसका पूरा क्या उसने क्या लिखा हुआ था, लेकिन ये काम आप नहीं कर सकते हो। ठीक है जी, किसी रो में कॉलम को नहीं जोड़ सकते हो, किसी कॉलम में रो को नहीं जोड़ सकते हो, नहीं घटा सकते हो। ठीक है जी, तो ये काम हमें नहीं करना। अब जो कॉमन जो DOUBT हैं वो हम देख लेते हैं। एक इंडेक्स मैंने बनाई है, उससे समझ लेते हैं अच्छी तरह से।
देखिए यहाँ पर ए DETERMINANT आपको दिखाई दे रही है, A one A two A three, B one B two B three, C one C two C three, और ये फर्स्ट रो हो गई, ये सेकेंड रो, ये थर्ड रो। कॉलम की बात करें, ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड, ये थर्ड। ठीक है जी, ये सब आपको पता ही है। अब जो काम हम कर सकते हैं उसको मैंने लेफ्ट हैंड साइड में कैन डू के रूप में लिया हुआ है। जो काम हम नहीं कर सकते उसको मैंने राइट हैंड साइड में कैन नॉट डू के रूप में लिया हुआ है। ठीक है जी, हो सकता है कि सारे DOUBT यहाँ पर क्लियर ना हो क्योंकि सारी चीज़ें मैं यहाँ पर कवर ना कर पाया हूँ। तो अगर आपके पास में और भी DOUBT हो तो आप ज़रूर भेजें, उसके ऊपर मैं एक पर्टिकुलर वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। देखिए सबसे पहले जो काम हम कर सकते हैं, जो थ्योरी कह रही थी, जो प्रॉपर्टीज़ कह रही थी, उनकी हम बात कर लेते हैं कि कॉलम फर्स्ट को हम रिप्लेस कर सकते हैं। पर्टिकुलर मैंने कॉलम ले लिया यहाँ पर, ये बात सभी पे लागू होगी, जितने भी कॉलम है, जो भी रो है उन पे। ठीक है जी, तो कॉलम फर्स्ट मैंने अगर ले लिया, इसको मैं रिप्लेस करता हूँ कॉलम फर्स्ट प्लस माइनस के की वैल्यू यहाँ पर वन टू थ्री कुछ भी हो सकती है, तो के सी टू से, यानी कि कॉलम सेकंड को मैं किसी संख्या से मल्टीप्लाई कर दूँ, फिर कॉलम फर्स्ट में जोड़ूँ या घटाऊँ, तो ये काम हम कर सकते हैं, वी कैन डू. ठीक है जी, सारणी के मान में कोई चेंज नहीं होगा। लेकिन हम ये वाला काम नहीं कर सकते कि सी वन जो है वो मैंने लिखा K C two minus C one. अब इन दिनों दोनों में डिफरेंस क्या है, देखिए सी वन को हम रिप्लेस कर रहे हैं तो यहाँ पर जो मैंने रेड कलर में लिखा हुआ है यहाँ पर सी वन ही आना चाहिए, कोई और नहीं। ठीक है जी, जैसे यहाँ पर आ गया के सी टू, तो ये काम हम नहीं कर सकते, के सी टू आ गया ना। ठीक है जी, और यहाँ पर मैंने प्लस क्यों नहीं लिखा है, प्लस इसलिए नहीं लिखा है कि प्लस में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप C one plus K C two लीजिए या K C two plus C one लीजिए। ठीक है जी, क्योंकि ये दोनों हम इंटरचेंज कर सकते हैं। आप टू में थ्री जोड़ोगे या थ्री में टू जोड़ोगे, क्या फ़र्क पड़ेगा ना, उसी तरह से, लेकिन घटाओगे तो फ़र्क पड़ जाएगा। ठीक है जी, तो ये दोनों तो सेम ही हैं, तो आप ये ध्यान में ना रखें कि ये दोनों सेम ही हैं, आप बस ये ध्यान में रखें कि हमें ये वाला मेथड ही अप्लाई करना हमेशा। ठीक है जी, कि सी वन को हमें पहले ही रखना है। उसके बाद में दूसरी बात, सी वन को पहले रख रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं कि सी वन से किसी संख्या को आप मल्टीप्लाई कर दो, ये काम भी आप नहीं कर सकते हो। ठीक है ना, और बाद में ले रहे हो तो बाद में तो लेना ही नहीं है, चाहे मल्टीप्लाई करो किसी संख्या से ना करो। ठीक है जी, ये काम तो हमें करना ही नहीं है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं और क्यों नहीं करना वो समझ लेते हैं। जैसे आपके पास में ए का DETERMINANT है वन टू थ्री फोर, इसकी वैल्यू क्या होगी, फोर माइनस सिक्स, वैल्यू होगी माइनस का टू। अब अब अगर मैं यहाँ पर सी वन जो है उसको ले लेता हूँ C two minus C one, या मैं ले लेता हूँ सी वन को क्या two C two minus C one, जैसा कि हमने यहाँ पर बात की है, के की वैल्यू मैंने यहाँ पर टू ले ली तो two C two minus C one. ठीक है जी, तो क्या होगा, देखिए ए का DETERMINANT देखिए यहाँ पर सी वन को मैं ले रहा हूँ C two minus C one, तो सी टू आपके पास में थ्री फोर और माइनस सी वन वन और यहाँ पर हो गया माइनस टू और सी टू अपना पड़ा हुआ है। वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर क्या हो जाएगी टू टू थ्री फोर, मल्टीप्लाई करेंगे एट माइनस का सिक्स, वैल्यू हो गई प्लस का टू। तो यहाँ पर वैल्यू प्लस की टू हो गई, हमारे पास में माइनस की टू थी, वैल्यू चेंज हो गई, इसका मतलब हम अप्लाई नहीं कर सकते। और यही वैल्यू अगर हम ये वैल्यू अप्लाई करेंगे two C two minus C one तब भी ये टू ही आएगा, ठीक है ना। तो ये काम हम नहीं कर पाएंगे, वैल्यू चेंज नहीं होनी चाहिए ना, और ये सभी सभी जितने भी DETERMINANT है उन सभी पे लागू होनी चाहिए ये बात भी, ठीक है ना। उसके बाद में देखिए हम आते हैं आगे, नेक्स्ट DOUBT देखते हैं कि जो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ ये काम तो हम कर सकते हैं, ऊपर वाला बिल्कुल वैसा ही है कि सी वन जो है उसको रिप्लेस कर सकते हैं C one plus minus K one C two plus minus K two C three, यानी कि इन दोनों को ले लें तो इन जोड़ के हम इसमें जोड़ सकते हैं या घटा सकते हैं, तो ये हम कर सकते हैं, प्लस माइनस यहाँ पर ले सकते हैं, सी वन यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है ना। अगर बीच में हमने कहीं पर सी वन ले लिया तो वो काम हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है जी। जैसे हमने ले लिया कि, और यहाँ पर यह भी ले लिया कि सी वन शुरुआत में तो ले लिया लेकिन टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये काम भी आप नहीं कर सकते हो। ये भी मैं बता देता हूँ आप लोगों को इसी एग्जाम्पल में, जैसे मैंने यहाँ पर ये ऊपर वाले में लिखा हुआ ना सी वन जो है वो मैंने रिप्लेस कर दिया two C one minus C two, तो ये काम भी हम नहीं कर पाएंगे। जैसे मैं यहाँ पर लेता हूँ इसमें सी वन को रिप्लेस कर रहा हूँ two C one minus C two, C one पहले तो आ रहा है लेकिन टू से हमने मल्टीप्लाई कर रखा है, तो सी वन देखिए वन टू, टू से मल्टीप्लाई करना है, टू से multiply minus C two minus three minus four और सी टू आपके पास में है ही, तो वैल्यू आएगी two minus three minus one four minus four zero और थ्री फोर। यहाँ से इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का फोर आने वाला है, माइनस का फोर यहाँ पर देखिए इक्वल नहीं है, है ना, इक्वल नहीं है तो यहाँ भी वैल्यू चेंज हो गई, चेंज हो गई तो ये काम भी नहीं कर सकते। आगे बात करें हम इसमें नंबर थ्री में देखिए कि अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ सी वन, अगर मैं दो संक्रियाएँ दो ऑपरेशन एक साथ में लेता हूँ तो किस तरह से हम ले सकते हैं। सी वन को मैं ले सकता हूँ C one minus C two हमने ले लिया, फिर सी टू जो उसको मैं C two minus C three ले सकता हूँ, ठीक है जी। और मैं सी वन को मैंने ले लिया C one minus C two, तो अब मैं सी टू को C two minus C one नहीं ले सकता, इसका उल्टा नहीं ले सकता, ठीक है ना। उल्टा लेंगे तो क्या होगा यहीं पर समझ लेते हैं ना। जैसे यहाँ पर इसी में मैं समझाऊँ आप लोगों को कि एक DETERMINANT है, इसमें मैंने लेता हूँ यहाँ पर सी वन को मैंने ले लिया C one minus C two और सी टू को मैं ले लूँ C two minus C one, तो क्या होगा सी वन आपके पास में वन टू, इसमें से सी टू घटा रहा हूँ तो minus three minus four, C two minus C one, C two की जगह three four minus C one, C one है वन टू, माइनस वन माइनस टू, तो वैल्यू आएगी यहाँ पर माइनस का टू माइनस का टू टू ये टू। यहाँ पर देखिए first row second row equal हो गई तो वैल्यू जीरो होने वाली है, है ना। दो रो अगर इक्वल हो जाती हैं, दो कॉलम इक्वल हो जाते हैं तो वैल्यू जीरो होती है उस DETERMINANT की। और यहाँ पर यकीन नहीं हो रहा तो देखिए मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, माइनस का फोर माइनस और ये भी माइनस का फोर, तो ये माइनस माइनस प्लस फोर हो गया, माइनस फोर प्लस फोर क्या आएगा, जीरो तो आएगा ना। तो यहाँ पर ये वैल्यू जीरो हो जाती है इस कंडीशन में, ठीक है जी। अगर ऐसा लिया तो जीरो हो जाएगी तो वो गलत हो जाएगा, DETERMINANT की वैल्यू चेंज हो गई ना, एक्चुअल में होनी क्या चाहिए थी, माइनस का टू। उसके बाद में आगे हम बात करें यहाँ पर इसी में और भी आप काम कर सकते हो कि सी वन जो उसको C one minus C two और फिर सी थ्री आप ले रहे हो तो C three minus C two ले सकते हो या C three minus C one भी ले सकते हो, ठीक है जी। लेकिन इन दोनों को उल्टा नहीं करना, यानी कि सी थ्री आना ही चाहिए कहीं ना कहीं, सी वन सी टू इसमें आ गया तो आगे सी थ्री आना ही चाहिए, ठीक है ना। उसके बाद में हम बात करते हैं कि एक काम और हम नहीं कर सकते हैं कि तीन ऑपरेशन हम एक साथ अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर जैसे थ्री बाई थ्री की जो थी उसमें हम बात कर रहे हैं कि थ्री बाई थ्री की जो ये मैट्रिक्स DETERMINANT आपके पास में है, इसमें हम तीन ऑपरेशंस एक साथ अप्लाई नहीं कर पाएंगे। जैसे ये मैंने एक DETERMINANT लिया हुआ, इसकी मैंने वैल्यू निकाली तो वैल्यू आई माइनस का इलेवन। अब मैं अगर यहाँ पर तीनों ये अप्लाई करता हूँ, सी वन को मैंने किया C one minus C two, C two मैंने लिखा C two minus C three, C three लिखा C three minus C one. तो देखिए यहाँ पर जो वैल्यूज़ आ रही हैं उसमें फर्स्ट जो रो है उसमें सारे जीरो हो गए हैं। आपको पता है किसी DETERMINANT में एक रो या एक कॉलम के सारे अवयव अगर जीरो हो जाते हैं उसका मान जीरो होगा। एक्सपेंड करके देख लीजिए फर्स्ट रो से तो जीरो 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 ये जीरो ही आएगा, तो यहाँ पर भी गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि एक्चुअल में वैल्यू क्या होनी चाहिए थी, माइनस का इलेवन, तो यहाँ पर वैल्यू हो गई है इसमें चेंज, तो तीन संक्रिया भी आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। क्लियर है जी। तो ये छोटे छोटे DOUBT थे आप लोगों के, तो अब मेरे ख्याल में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब भी अगर कोई DOUBT है तो आप मुझे पूरा उसका जो भी DOUBT का जो भी पूरी बातें हैं वो सारी और एक कॉपी में रजिस्टर में लिख कर भेज दें कि सर ये यहाँ पर ये DOUBT है, उसके ऊपर मैं एक वीडियो ज़रूर आप लोगों के लिए बनाऊंगा। Thank you so much video देखने के लिए, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नए व्यूअर हैं आप, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you.